एक बहुत अच्छी आउशद अपनी स्वेम पाध घर में उसका नाम है नमक, बहुत अच्छी आउशद, ये नमक क्या नामने आता है? जिसको भी ब्लड प्रेशर कम हो गया हो, लो बेचे, उसकी सबसे अच्छी आउशद है नमक. क्या करना है इसको काने मिलाके पीना कि जिनको भी लोगल्ण प्रशर की शिकायत है उनको नमप पानी में मिलाके पीना सबसे अच्छी उश्चे है है कि स्कीतना व्रमप और कितना पानी एक इलास पाका गजिए आदा भिलाट्प्रेशर को भीछ करता है कि लेकिन वो कैसे ठीक करता है हाइफ अई नमक पानी पीन पानी में 100 ग्राम नमक बिला दीजिए इस नमक पानी से इसनान करी इसनान करते समय पानी को कभी सिर्प मठ डाले सिर को छोड़कर पूरे शरीर पर डाले और इसनान करने के बाद शरीर को पांस साथ में पैसे ही चोड़ दीजिए उसको पोचने का नहीं नमक लगा है तो लगा रहने दीजिए कपड़े पहन लीजिए और कभी भी साबूल मत लगाई है तो आपको हाई ब्लड प्रेशर 15-20 नमक सबसे अच्छा जो नमक आता है वो सेधा करें, सबसे अच्छा दूसरे नमबर पे इच्छा आता है काला नमक और तीसरे नममर पे नमक आता है वो क्रिस्टल फॉर्म का नमक पाउडर नहीं है वह जो छोटे-छोटे डेले में आता है ना क्रिस्टल वो नमक यह जो पाउडर वाला नमक आजकल बाजार में आ रहा है आयोडीन यूप यह तो बहुत ही खतरना है सरकार यह जबरजस्ती सब को खिला रहे हैं हमने इसके खिलाफ मुकत्मा किया हुआ है बारत सरकार में बारत सरकार के विरुद्ध हमने सुप्रीम कोट में मुकत्मा किया हुआ यह जबरजस्ती सब को आयोडीन यूप नमक खिला रहे हैं यह बहुत ही खराब है आप कोई भी है कि आयोडीन जाइन दूनिया में जर्मनी फ्रांस जापान जैसे 24 देशी इन में युक्त नमक 20 साल पहले बहुत कर दिया है कारव इसका क्या ने सबी देशों में आयोडीन जाइन युक्त नमक काने से एक गंभीर भी मारी आई जिसका नाम ना कुन सकता कि इंपोटेंसित तो वहां ज़्यानिकों नें रिसरच करके रिपोट दिया की इंपोटेंसि का नपुल सकता का सबसे बड़ा कारण है आयोडीन युक नमक तो अमेरिका में जर्वनी में जपान में सभी देशों में ये बैंड कर दिया गया फिर वहां का ये नमद भारत आ गया और भारत में सब को जबरजस्ती खिला रहे तो हम ने मुकदमा किया है सरकार के खिला तो एक दिन क्या हुआ कि भारत सरकार का इंग अधिकारी वह आया अधालत में मुकदमा होता है ना तो आना पूरत है तो अमने उसको पूछ लिया कि भाई तुम ये जबरजस्ती क्यों खिला रहे हो सब को आयोडी नियुक नमक तो उसमें का राजी भाई बात ऐसी है कि हमारी भारत सरकार का फैमली प्लैनिंग पेल हो गया और जन संक्या बहुत बढ़ते हैं तो हम सबको जबरजस्ती आयोडी नियुक नमक खिलाए चार पास साल में नकूल सकता आजाएगी तो बच्चे पैदा होना अपने आप कम हो जाएगी तो भारत की समस्या का परिवार समानान हो जाएगी ऐसी हराम खूर सरकार इसलिए मेहीं आपको छो नहीं तो वो क्रिस्टल फॉर्म का जो नमक आता वो लाइए उसको धोकर और पूट कर पीस कर पाउडर बनाके उसको उप्योग में लाइए बाजार से पैकेट में बन जिस पर लिखा हुआ है आयोडाइज वो कभी मत लाइए और मैं आपको एक माहिती देता हूं कि आप पॉलें के घेगा रोग हो जाएगा बंजर नहीं होता है कि अगले चुंए दालों में होती है यह जो तूर की दाल है बसूर की दाल है व्रिद्की दाल है सभी में आयोडीन है हल्दी में भी है हरे पत्य की सभी सब्जियों में आयोडीन है गाजर में आयोडीन है मूरी में आयोडीन है पटाटो में आयोडीन है जमीन के अंदर से जितनी सब्जियां निकलती है सभी में आयोडीन है शेंग दाने में तो सबसे ज्यादा आयोडीन है इसलिए जीवन में जो भी हम बोजन कर रहे हैं ज्यादातर भोजपदांखों में आयोदीन है फिर आपाहर से आयोदीन देने की कोई गरज और जरूरत नहीं है यह जबर्जस्ती सरकार में अभ्यान चला रहता है और इस अभ्यान के पीछे दो उद्देश है एक तो भारत में वड़े पहनाने पर लोग में नुखिन सकता लाइए ताकि लोग संख्या कम हों दूसरा उद्देश यह है कि 15 पैसे किलो के नमक को साथ रूपए किलो बिखवा लाए जो सादा नमक है वो 15 पैसे किलो आता है लेकिन उसको साथ रूपए किलो सरकार में बना दिया यह आयोदीन युफ्त न जारतों मrif हरे बत्ति सब्सेस सब्सक्रेश कैसा निकंती है तो इसलिए की खामारी औन की शरीम को ओंधे जरूरत नहीं लेकिन अगर अकरिक्त आयोडीन शरीर में एक तो नंसकिता यह पकता है इसलिए आप अपनी जीवन को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आयोडी नियुक नमक बिल्कुल बंदर दीजे साधा नमक लाइए वही खिलाइए और अगर आप जानवरों को पालते हैं जैसे मशी है दूद के लिए गाये हैं उसको भी कभी आयोडी नियुक नमक मत रहे हैं बहुत सारे शेतकरी मुझे शिकायत करते हैं कि उनकी गाय और भैसको आयोडी नमक खिलाओ तो वह गर्वबती ही नहीं होती गाये मशीवी गर्वावस्था में नहीं आते हैं कि इसलिए आप इसको ना खाए तो अच्छा तो नमक कॉन सा खाएंगे तल से पैकर ल और एक नमक आता पाकिस्तानी नमक नाम से मिलता है लाहरी नमक के नाम से मिलता है वो भी अच्छा है नहीं तो वो क्रिस्टल फॉब का देले वाला नमक को सब आउना मिलता है वो लाइए उसी पाउपिक करें काला नमक बहुत अच्छा है हाँ होई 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 संचर न काला नमक है। संचर नमक उसको बराधी में कहते हैं काला नमक हिंदी में।